तो आप लोगों ने लास्ट वीडियो में शॉर्ट वीडियो में उसको कहा था कि उचुटकी की आवाद सुना तो उसके आवाद में आज इंट्रो निकला यार तो देखो यार आज नहीं यह वीडियो बहुत पुरान यह फोर तूफाइज पहले किया यार टीचस अगशन आप यह वीडियो बनाने का था और यह फ्लावर बनाने था तो बहुत थक गई तो मैं आपको प्लावर उसने कैसे बना है सबसे पहले आप का पेपर लेना उसको सेवरें इंटो सेवें लिए कट करने के बाद ना जिस तरीके से उसने फोल्डिंग किते नों फोल् करना याद मेरी चोटी सी चुटकी में को आदेते हैं इसलिए हमने उसके हाद में सिजर्स दिया तो अच्छे से कटकर निकल जाएगा आपको एक नहीं है दो दो फ्लावर बनाना है क्योंकि हमको एक फ्लावर के अंदर दूसरा फ्लावर लगाना उसी तरीके सो उसने सारे फ यहां से कटके लिए हम यह कट कर रहे हैं ताकि वह फ्लू फ्लावर रहे ना असली दिखे और बहुत साथ एट्रैक्ट्यू लगे तो जहां से कटके ना वहां गम लगा कि बस एक पर एक पंकुरी रखो और देखो कितना 3D एफेक लग और कितना क्यूट सा लग तो यह वा कर रहे हैं तो जिसके वह बहुत क्यूट लगा तो यह वाली फ्लावर को भी ना बीच से एक पंकुरी कट कर दो थोड़ा ता गम लगा दो और बश्यार इसको आपीस है जिससा हमने पहले किया था ना वे एफेक जिसा बना दो अर जो पहले बीच का पार बना तो उसकी पि टूट पिक नहीं है तो पतली से डंडी ले लो यार और गोल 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 करते है जो देखो यार हमारी स्टेम तो रही होगा इस तरीक तरीक ते बहुत सरे स्टेम मेरी छोडी सी बैने रेडी कर दिया अब हमें यह स्टेम को फ्लावर के पीचे चिपका देना तो उसके लिए स्टेम के बीच में से इसा मतलब कर दो गम लगा दो और फ्लावर के पीचे चिपका दो देखो यार क्यूट सा फ्लावर रेडी हो गया मतलब ऐसे क्राफ ना मेरी छोटी सी बहनी कर सकते है यह इतनी महनत करी है पता है उसने रात के बारा बज़े तक हम बस यही बना रहे खाना भी नहीं कहा यह तो मेरी छोटी सी चुटकी बेन असारे फ्लावर रेडी कर दिया बट रुको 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 यार पिच्चर अभी बाग किया अब यह ऐसे तो निदर सकते टीचर को तो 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 सारे टीचर के लिए उसने एक एक पैन लेका यह ता डेर मिल्क चिपक तो मेरी चुटी सी चुटकी मेरा सारी टीचर को यह गिफ किया और उनको बहुत ज्यादा तो फाइनली मेहनत का फल मिल गया टीचर के लिए सारी रेडी हो चुक है यार प्लीज उसको अच्छे चे कमेंट और अच्छे सपोर्ट करना या ताकि वह आपके लिए और करके जाना ओके बाई